करन जोहर ने रितिक रोशन को लेकर अपने बैनर धर्मा प्रॉडक्शन के तले अगनेपत बनाई थी इसके बाद उहोंने रितिक को शुद्धी फिल्म का उफर दिया और रितिक में ये फिल्म स्वास्तिसंबंधी समस्या के चलते छोड़ दी शुद्धी के बाद करण ने हाल ही में रितिक को एक और फिल्म कलंक का उफर दिया इसे टू स्टेट्स बनाने वाले अभिशेक बर्मन निर्देशित करने वाले हैं लेकिन रितिक ने कलंक ये कहकर करने से मना कर दिया कि वे इस समय पीरेट ड्रामा के मूड में नहीं है रितिक की अगली प्रदर्शित होने वाली फिल्म मोहंजो तडो भी पीरेट ड्रामा है पीरेट ड्रामा करने में बहुत मेहनत करनी होती है और रितिक लगातार इस तरह की फिल्म नहीं करना चाहते वे हलकी पुलकी फिल्मे करना चाहते हैं